हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रशांत। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल बिजनेस हेल्प में। आज हम देखेंगे किसी इमेज को, किसी मॉडल को, किसी टेक्स्ट को हम किसी Brick wall पर अप्लाई कैसे करते हैं, ब्लेंड कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Photoshop ओपन कर लीजिएगा। हमने ये Brick wall की इमेज ओपन की हुई है, आप भी एक नेट से डाउनलोड कर सकते हैं। फ्री पिक डॉट कॉम एक अच्छी वेबसाइट है, आप जिस, जिससे इमेज डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारे इमेज है। आइकन पर क्लिक करेंगे, duplicate layer करेंगे, हम इसका एक न्यू document बनाएंगे। यहाँ पर आप न्यू कर दें, सेव कर दें, Displacement. ये हमारा एक न्यू document हो गया है। अब हम इस पर फिल्टर पर जाएंगे, ब्लर पर जाएंगे, Gaussian Blur पर जाएंगे। हम इसकी वैल्यूज़ के साथ थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। हम सपोज़ 5.8 रखते हैं। अब हम Control+Shift+U प्रेस करेंगे, ये हमारा ग्रे मोड इमेज हो गया है। अब हम Control+L प्रेस करेंगे Levels के लिए, या आप यहाँ पर क्लिक कर कर Levels पर जा सकते हैं। आप जो हमारा वाइट पोर्शन है हम इस साइड मूव करेंगे, और जो हमारा ब्लैक पोर्शन है हम उसको डार्क वाला पोर्शन है हम इसे इस साइड मूव करेंगे। क्लोज़ कर देंगे। हम इस फाइल को सेव कर देंगे, Displacement, और हम इसे क्लोज़ कर देंगे। और हमारे मॉडल के इमेज को ओपन करेंगे जिसे हमें अप्लाई करना है। हम Quick Selection Tool की हेल्प से इस मॉडल के इमेज को सिलेक्ट करेंगे। हम ब्रश के साइज़ को छोटा और बड़ा अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। Control+J प्रेस करेंगे तो हमारा ये जो सिलेक्शन है वो हमें डिस्प्ले हो जाएगा। अब हम Drag and drop करेंगे हमारे इस सिलेक्शन को, हमारे इस लेयर को।
ये लेयर ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया हमने। कंट्रोल टी करेंगे, इसे स्केल डाउन करेंगे, स्केल अप करेंगे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। हम इस लेयर को स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे। हम इस लेयर पर डबल क्लिक करेंगे, ब्लैंक स्पेस पर आप डबल क्लिक करें तो Layer Style Panel ओपन होगा। हम स्ट्रोक पर जाएंगे, हम यहाँ पे इसकी वैल्यू टू ही रखेंगे, आउटसाइड रहेगा, कलर हम ब्लैक रखेंगे। ओके करें। हम लेयर सेलेक्ट करेंगे, फिल्टर पर जाएंगे, फिल्टर गैलरी पर जाएंगे, फिल्टर गैलरी पर हम फ्रेस्को को सिलेक्ट करेंगे। इसकी वैल्यूज़ हम ऐसे भी रख सकते हैं या आप इसके साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं क्या अच्छा लग रहा है। ओके प्रेस करें। हमें इस, हम इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे। हम इसके ब्लेंड मोड को चेंज करेंगे ओवरले पर, ओपेसिटी को 80% करेंगे। हम फिल्टर पर जाएंगे, डिस्टॉर्ट पर जाएंगे, डिस्प्लेस पर क्लिक करेंगे। ऑप्शंस हमें ये रखना है horizontal scale, vertical scale, stretch to fit and repeat as being pixels, right. हम वैल्यूज़ के अराउंड प्ले कर सकते हैं, हमें क्या अच्छा लग रहा है। मैं फ़िलहाल के लिए टेन और टेन ही रख रहा हूँ। ओके करें। हमने वो जो Displacement हमने वो जो Displacement की इमेज पहले सेव की हुई थी वो हमने अप्लाई कर दिया है, ये देखें। अब हम इस लेयर का एक और लेयर बनाएंगे, कंट्रोल जे प्रेस करके duplicate करेंगे। इसके ब्लेंड मोड को हम सॉफ्ट लाइट में कन्वर्ट करेंगे। हम इस इमेज को, हम इसका कंपोजिट इमेज बनाएंगे। Control shift alt E angle में ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं इस इमेज को। कंट्रोल टी प्रेस करें, राइट क्लिक करें, पर्सपेक्टिव सेलेक्ट करें। आप इस इमेज को यहाँ से इस कॉर्नर से यदि आप पुल करेंगे तो ये इमेज इस तरीके से आ जाएगा। एंटर प्रेस करें। अब हमें चूँकि यहाँ पर शेडो चाहिए कि यहाँ पर एक हमें हल्की शेडो मिले, तो इसके लिए हम एक न्यू लेयर लेंगे, ग्रेडियंट टूल सेलेक्ट करेंगे। ये आपका एक जो ग्रे आ रहा है, आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर 80 80 80 जो है ग्रे कलर वो ले लीजिएगा। हम ड्रैग करेंगे, ये हमारा आ गया। इसकी वैल्यू हम ओपेसिटी इसकी 40% रखेंगे। इसका जो ब्लेंड मोड है वो हम लीनियर बर्न रखेंगे। ओपेसिटी हमने 40% की हुई है। ये लीजिए दोस्तों, हमारी इमेज वॉल पे पेस्ट हो गई है, हम कह सकते हैं ब्लेंड हो गई है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे होंगे। कृपया कर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो ठीक है, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Bye, thanks.